दोस्तों, wall hanging के लिए हम एक बॉक्स लेंगे सिक्स बाई सिक्स। इसे कट कर लेंगे। कट करके कुछ इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे। बंद की साइड हम इसकी एक स्टिप्स आधे इंच की लाइन डालेंगे और एक साइड ओपन की साइड आधे आधे इंच के हम इस तरीके से लाइंस डालते चले जाएँगे। ऊपर तक हम इसके एक साइज़ में लाइन डालेंगे और सीज़र की हेल्प से उन्हीं लाइंस को हम कट करेंगे। फ्रेंड्स, ध्यान रहे कि स्टिप्स एक ही साइज़ के होने चाहिए, ज़्यादा सुंदर दिखेंगे। और फेविकॉल या ग्लू की हेल्प से हम उन स्टिप्स को जॉइंट कर देंगे कुछ इस तरह। पहले फ्रंट फिर बैक, इस तरह से हम फ्रंट एंड बैक करते चले जाएंगे। एक स्टेप फ्रंट की होनी चाहिए तो दूसरी स्टेप बैक साइड की होनी चाहिए। आप लोग दोस्तों कोई भी पेपर और कोई भी कलर यूज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पिंक कलर लिया है और आप लोग कोई भी कलर ले सकते हैं। wall hanging का ये फ्लावर्स बहुत ही सुंदर बनकर तैयार होगा। एक बार ट्राई करना, आप लोगों को बहुत ही इजी लगेगा। इस तरीके से इसकी छोटी-छोटी स्टिप्स को भी हम ग्लू की हेल्प से पूरा ऊपर तक हम इसको जॉइंट कर देंगे कुछ इस तरीके से। बहुत ही सुंदर और अट्रैक्टिव ही फ्लावर्स बनाए। मैंने दोस्तों चार फ्लावर लिए हैं, आप और भी बना सकते हैं। और इस तरीके से मैंने सिर्फ टू ही कलर लिए हैं, आप इसमें और भी कलरफुल बना सकते हैं और अच्छे से इसको wall hanging बना सकते हैं।